देखिएगा फ्रेंड्स, ये वही चीज़ है जो हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला कर देगी। तो चलिएगा, पहले मैं इसे हैंड पे आपको दिखा देती हूँ हाथों हाथ। ये देखिएगा कितना प्यारा इसका कलर बनकर रेडी हुआ है और ये नेचुरल तरीके से हुआ है। Hello guys, welcome back to my channel. Guys, आज एक ऐसी रेमेडी आपसे शेयर करने वाली हूँ, आपके बाल जो हैं नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे। काफ़ी सारे लोगों का मेरे पास कमेंट आता है, मैम कुछ ऐसी रेमेडी बता दीजिए जो हमारे बाल नेचुरल तरीके से काले हो जाए। ज़्यादा एज और कम एज के लोग दोनों तरीके से लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। चैनल पे नए हैं तो please like share and subscribe, video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दे। तो देखिए, सबसे पहले जो हमने ली है खाली इस तरीके से आयरन की कढ़ाई ली है। चलिए इसमें हमें डालना है मस्टर्ड ऑयल। केवल यही ऑयल आपको चाहिए होगा, में ही इसे बनाना है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए। ज़्यादा बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, जब आपको लगाना हो तभी आप बनाइएगा, फिर हॉट ऑयलिंग कीजिए, उससे बाल हमारे अच्छे होते हैं। रिग्रो हेयर, वाइट हेयर जो हमारा आ रहा है वो ब्लैक होना स्टार्ट हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा, स्टोर करके मत रखिएगा, जैसे मैं सभी वीडियो में आपसे शेयर करती हूँ। तो चलिएगा, मैं इतना ऑयल डाल देती हूँ जितना मुझे लगाना हो। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं जो है ऑयल ऐड कर दूंगी, जितना आपको बनाना हो आप उतना ले सकते हैं। देखिए, गैस का फ्लेम ऑन कर दिया, सिम गैस पे ही मैंने रखा है। थोड़ा सा हम इसे वार्म करेंगे, यानी कि हल्का गुनगुना जिसे बोलते हैं, उस तरीके से हमें करना है। और उसके बाद हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। देखिएगा इस तरीके से मैंने ये देखिएगा ये ले लिया है, ये है रतन जोत, और इसे आपको आपको ये जो है आपके आयुर्वेदा शॉप पे मिल जाएगा। इतना ही रतन जोत आपको चाहिए इस तरीके से, या फिर आप इसका पाउडर भी डाल सकते हैं। तो मैं क्रश करके इस तरीके से डाल लेती हूँ। अभी जो है गैस का फ्लेम जो है वो सिम पे है, आपको सिम पे ही रखना है। और ये देखिएगा, आप देख रहे हैं इसमें एकदम से कलर आ गया रतन जोत डालते ही। एक पाउडर हम इसमें ऐसा ऐड करेंगे जो हमारे बालों को हमेशा के लिए काला कर देगा। तो मैं जैसे कि मैंने वीडियो में स्टार्टिंग में बताया था, दो तरीके से आपको लगाना बताऊंगी, कम एज के लिए, ज्यादा एज के लिए। देखिएगा ये है होममेड पाउडर, घर का ही पाउडर है। इस तरीके से मैं डाल दे रही हूँ वन टेबल स्पून। ये हमारे बालों को हमेशा के लिए काला कर देगा। आपका रिग्रो हेयर इसी से ही काला आने लगेगा। ये हमारे बालों के लिए रामबाण है। तो देखिएगा इस तरीके से अगर आप कम एज के हैं तो आप इस तरीके से इस ऑयल का इस्तेमाल कीजिए। इसे आप जो है ठंडा होने तक इस कढ़ाई में रहने दीजिए, या ओवरनाइट भी आप रख सकते हैं, पूरी रात इस कढ़ाई में छोड़ दीजिए। सुबह स्ट्रेनर की हेल्प से आप इसे छान लीजिए। ये कम एज के लिए। अगर आप चाहते हैं इंस्टेड आपके बालों में कलर आ जाए, आपके बाल जो है काले हो जाए, सफेद बाल तुरंत से काले हो जाए, तो उसके लिए भी मैं बता रही हूँ। देखिएगा ज्यादा एज के लिए तुरंत से व्हाइट हेयर को ब्लैक करने के लिए हम यहाँ लेंगे वन टेबल स्पून हीना। और आपको जो है गैस का फ्लेम सिम ही रखना है, ज्यादा तेज नहीं करना है। इस तरीके से मैंने डाल दिया हीना यानी कि मेहंदी, और मैं यहाँ नूपुर वाली हीना इस्तेमाल करती हूँ। ये ज़्यादा इसके भी कर सकते हैं, कम इसके भी, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगी अगर आप ज़्यादा इसके हैं तो आप हीना पाउडर डाल के लगाइए, नहीं तो आप हीना पाउडर मत डालिएगा, स्केप कर दीजिएगा कम एज वाले लोग। तो देखिएगा इस तरीके, ये देखिएगा इंस्टेंट आप देख रहे हैं कितना अच्छा कलर इस ऑयल में आ चुका है। ये देखिएगा इस तरीके से कितना अच्छा डीप कलर इसमें आया है। अब दो से तीन मिनट और हमें इसे गर्म करना होगा। हीना डालने के बाद थोड़े से बबल्स इसमें आ जाते हैं तभी तो इस तरीके से ये देखिएगा। अब मैं इसे जो है रूम टेम्परेचर पर जब ये इसको जो है स्ट्रेन आउट कर लेते हैं स्ट्रेनर की हेल्प से।
इस तरीके से ये देखिएगा, ये बनकर ऑयल देखिएगा बबल्स आने हल्के स्टार्ट हो चुके हैं, आप देख रहे हैं इसे अच्छे से। तो हल्के हल्के इसमें जो है बबल्स आ गए हैं। तो अब हम कर देंगे गैस का फ्लेम बंद और इसे रूम टेम्परेचर पर मैं ठंडा करती हूँ और एक बॉयल में पलट लेती हूँ। फिर मैं बताती हूँ इसमें आपको क्या ऐड करना है। और ठंडा हो चुका है, इस तरीके से मैं स्ट्रेनर की हेल्प से इसे छान ले रही हूँ। ये देखिएगा, ये ऑयल हमारा बनकर रेडी हो गया और ये मैं जस्ट अभी ही लगा लूँगी, इसलिए मैंने जो इतना ही रेडी किया है, आप देख सकते हैं। और देखिएगा इस तरीके से। और देखिएगा फ्रेंड्स, अब हमने इसे छान लिया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसे लगाने से पंद्रह मिनट पहले इसमें डालना है इंडिगो पाउडर। अगर आप चाहते हैं आपके सफ़ेद बाल तुरंत से काले हो जाएं तो इसमें आप एक जितना हमने हीना लिया था उसका जस्ट आप डबल ले सकते हैं। जैसे मैंने इतना हीना लिया था वन टेबल स्पून, तो आप इसमें दो टेबल स्पून इसी नाप से आप डालिएगा। है इंडिगो पाउडर दो चम्मच के करीब, और आपको जो है वो पंद्रह मिनट रखे ना दीजिएगा, अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लीजिए। और आपको अपनी जड़ों में लगाना है, रात को लगाइए, सुबह जो है आपको माइल्ड शैम्पू इस्तेमाल करना, बहुत माइल्ड वाला इस्तेमाल कीजिए, हल्का शैम्पू कीजिए, और ताकि आपके बालों में अच्छा सा कलर चढ़ सके। वीक में इस ऑयल को दो बार ज़रूर से लगाइएगा, फिर फीडबैक मुझसे ज़रूर से शेयर कीजिएगा। अमेजिंग आपको रिजल्ट मिलने वाला है। तो चलिएगा मैं बता देती हूँ, इसके अंदर जो है मैंने जो ऐड किया था वो था भृंगराज पाउडर, और ये मेरा होममेड था, यानी कि घर का पिसा हुआ भृंगराज पाउडर था। ये हमारे बालों को, रिग्रो हेयर को, आने वाले बाल को काला कर देता है भृंगराज पाउडर। तो आपको वीडियो रेमेडी अच्छी लग रही हो।